इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको यहाँ पर Sony Liv अपना जो भी है वो काम नहीं कर रहा है, यानी कि आपका जो Sony Liv है वो चल नहीं रहा, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका भी Sony Liv एप्लीकेशन यहाँ पर चल नहीं रहा, तो आप क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर इसको होल्ड प्रेस करना है। तो होल्ड प्रेस करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको जाना है ऐप इन्फो पर, ऐप इन्फो पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फर्स्ट स्टॉप का, तो आपको फर्स्ट स्टॉप पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा परमिशन का, तो आपको परमिशन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी परमिशन मांग रहा है, इस सारी परमिशन को यहाँ पर आपको अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूसेज, तो उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको इसका क्लियर डाटा करना है। क्लियर डाटा करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा यूसेज, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अगर यहाँ पर आपका जो डिसेबल मोबाइल डेटा ऑन है तो आपको इसको ऑफ़ कर देना है। अगर आपको यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट डेटा ऑफ मिलता है तो आपको इसको ऑन करना है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अपने मोबाइल का जो सेटिंग है उसको ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है मोबाइल नेटवर्क पर। मोबाइल नेटवर्क पर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको एक्सेस पॉइंट नेम का, तो उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा थ्री डॉट का, तो उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको आपको मारना है रीसेट एक्सेस पॉइंट, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग। आपके मोबाइल में सिस्टम सेटिंग हो सकता है या मोर सेटिंग हो सकता है, तो आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेट एंड टाइम का, तो उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है सेट ऑटोमेटिक टाइम, इस बटन को आपको दोनों को ऑन कर देना है अगर ऑफ है तो। उसके बाद बैक आना है और यहाँ पर आपका मोबाइल का जो भी प्ले स्टोर है उसको ओपन करना है आपको, और यहाँ पर आपको सर्च करना है Sony Liv, और यहाँ पर आपको कोई भी अपडेट दिख रहा है तो आपको इसको अपडेट करना है। अपडेट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको उसको ओपन करना है, तो आपका ये एप्लीकेशन यहाँ पर चलने लगा कि यहाँ पर आपको सारा प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।